चलिए आप लोग के लिए एक बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही ब्यूटीफुल Practice Set जो पूछा हुआ ही है, ठीक है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये Practice Set थोड़ा सा हटके है, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को थोड़ा अंत तक देखिए क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं लास्ट में पैसेज है और ये पैसेज नहीं, ये क्लोज टेस्ट होने वाला है, बहुत ही मज़ा आने वाला है। सो वीडियो को अंत तक देखिए। चलिए विदाउट टेकिंग मोर टाइम हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 टू 5 हमारा फिल इन द ब्लैंक्स है, ठीक है ना। और अच्छा लगे तो थोड़ा कमेंट वगैरह किया करिए, ठीक है ना, बूस्ट मिलता है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स का, the telephone kept blank ringing but no one attended. Okay, the telephone kept एक फ्रेज होता है हमारा, बहुत सिंपल है, कीप ऑन होता है, ठीक है ना। कीप ऑन का मतलब क्या होता है, थोड़ा सा ध्यान देते रहिएगा, हिंदी समझते रहिएगा, ठीक है। कीप ऑन का मतलब होता है किसी काम को करते रहना या, आ, बने रहना, जो भी आप समझिए इसका हिंदी। तो the telephone kept on, keep का वर्ब टू है, कीप ऑन रिंगिंग मतलब बजते रहा, बजते रहा telephone, but no one attended, but किसी ने उसको अटेंड नहीं किया, इट मीन्स किसी ने उसको रिसीव नहीं किया, तो यहाँ कीप ऑन हो जाएगा। ओके, इसीलिए बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। Question number second, she is sad, वह दुखी है, because her father turn blank her request. Turn down का मतलब देखिए, टर्न डाउन ठुकरा, ठुकरा देना, वो गाना सुने होंगे ठुकरा के तेरा प्यार, वही बात है, ठीक है ना। टर्न डाउन, ठीक है, ठुकरा देना। ओके, तो शी इज सैड, बेचारी दुखी है क्योंकि her father turn down her request, क्योंकि उसके पिता ने उसके रिक्वेस्ट को क्या किए, ठुकरा दिए। ओके, चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है यू शुड नॉट कन्फाइड है, समझिएगा, कन्फाइड ब्लैंक स्टेज। तो ये कन्फाइड इन होता है, confide in. Okay, confide in का मतलब क्या होता है, किसी पर क्या करना, किसी को सीक्रेट चीजें बता देना, to tell somebody secret and personal information because you feel you can trust them. कहने का अर्थ है कि आप किसी को अपना सीक्रेट या पर्सनल इंफॉर्मेशन, पर्सनल सूचना, ठीक है ना, व्यक्तिगत सूचना बता दे, इसलिए बताते हैं क्योंकि उस पर आप ट्रस्ट करते हैं। तो वही हो जाएगा confide in, you should not confide in a stranger. Stranger का मतलब क्या होता है, किसी बे-, ए, अजनबी से, आपको अजनबी से कन्फाइड इन नहीं करना चाहिए। कन्फाइड का मतलब सीक्रेट चीज़ें नहीं बताना चाहिए क्योंकि अजनबी पर क्या भरोसा है, ठीक है, इसलिए ये हो जाएगा। Okay, question number 4, poet have, और बाकी सब ऑप्शन तो होगा नहीं, ठीक है ना। Poets have compared this world blank stage, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, कंपेयर के साथ हम लोग विथ का यूज करते हैं, कंपेयर विथ, ठीक है ना। Poets have compared this stage with a stage, poets have compared this world with a stage, ठीक है।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन समझते हैं। Question number five, I prevailed blank him to contest the election. Contest का मतलब क्या होता है? भाग लेना, ठीक है ना। आई प्रिवेल्ड, देखिए प्रिवेल्ड ओवर होता है, ठीक है। प्रिवेल्ड ओवर का मतलब होता है to be accepted specially after a struggle और आर्गूमेंट, मतलब किसी चीज़ को एक्सेप्ट करना, ठीक है, किसी स्ट्रगल के बाद और आर्गूमेंट के बाद। मान लीजिए कहीं झगड़ा हो गया, झगड़ा के बाद यदि किसी भी चीज़ को आप एक्सेप्ट करते हैं उसी को हम लोग बोलते हैं argument over. I prevailed over him to contest the election, इसीलिए कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ओके, आई होप कि ये फाइव क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे लगे होंगे, इंटरेस्टिंग भी है। Question number six, six question कर रहा है, कॉमन एरर्स करना है हम लोग को। पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर, is the deepest ocean in the world. Six, six आप देख सकते हैं, यहाँ पैसिफिक ओशियन है जी, कोई ओशियन हो वो भी पार्टिकुलर और बिना आर्टिकल द के तो आ ही नहीं सकता है, ठीक है ना, इसीलिए आर्टिकल द यूज करना ही पड़ेगा, article the. The Pacific Ocean is the deepest ocean in the world. कोई पूछेगा क्यों, तो बताइए because it is a name of ocean, Pacific Ocean, ठीक है, सबसे बड़ा सबसे गहरा महासागर भी है, इसलिए हम आर्टिकल द का यूज करेंगे। Seven, you will come to my sister's wedding tomorrow, isn't it दिया हुआ है, देखिए तो ये बिल्कुल ही गलत है, ठीक है ना। यहाँ पर क्या करेंगे, विल नॉट करेंगे ना, विल नॉट यू करेंगे, विल नॉट या वोंट करेंगे, क्योंकि विल नॉट का निगेटिव क्या होता है, वोंट यू कर देंगे, कुछ भी करिए, बट यहाँ इजंट नहीं होगा, इजंट गलत हो जाएगा ना, क्योंकि इजंट कहाँ से हो जाएगा, यहाँ विल है और यहाँ यू है, ठीक है ना। ओके, बढ़ चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। एट, नाइन्थ एंड टेंथ में भी हमको बताना है कॉमन एरर सी। देखिए एट क्वेश्चन कह रहा है कि I am yours affectionate son, समझिएगा जरा सा, यहाँ योर्स कहाँ से हो जाएगा, योर्स के जगह पर क्या हो जाएगा, योर हो जाएगा। एपोस्ट्रॉफी एस का मतलब यहाँ यूज नहीं करेंगे, ठीक है ना, एपोस्ट्रॉफी एस का यहाँ यूज हम नहीं कर सकते हैं। क्या हो जाएगा, your, I am your affectionate son, ठीक है। आई होप कि यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, मतलब इसमें एपोस्ट्रॉफी एस का यूज गलत है जी, ठीक है ना, क्योंकि समझिएगा ऑब्जेक्टिव ये पॉजिटिव केस है ना, और पॉजिटिव केस में, अ, हम लोग एपोस्ट्रॉफी का एस नहीं करते हैं। Okay, next question number nine, beside Hindi she knows Bengali well. देखिए बिसाइड के जगह बिसाइड्स होगा, बिसाइड का मतलब होता है के बगल में और बिसाइड्स का मतलब होता है अलावा। तो ये कह रहा है कि हिंदी के अलावा वह बंगाली भी अच्छी तरीके से जानती थी, ठीक है ना, तो बिसाइड्स नहीं बिसाइड हो जाएगा, ये तो सिंपल था। Ten, he walks as if the earth belong to him, वह ऐसे चलता है जैसे ये पृथ्वी उसका, यही कहना चाहता है सेंटेंस, ठीक है ना। यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ बिलोंग नहीं होगा, ही वॉक्स, As if the earth belongs, क्या हो जाएगा, बिलोंग्स हो जाएगा। ओके, क्या हो जाएगा, बिलोंग्स हो जाएगा। रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस का है ना, इसीलिए यहाँ बिलोंग्स हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11 टू 15 में हम लोग को बेस्ट एक्सप्रेस करना। बेस्ट एक्सप्रेस का मतलब आप भी समझते होंगे, साइनोनिम्स बताना है। ठीक है, देखिए 11 में हमारा टेम, टेम का मतलब होता है पालतू, ठीक है ना, टेमिंग करते हैं ना हम किसी भी जानवर को, यानी डोमेस्टिकेटेड, डोमेस्टिकेटेड हमारा हो जाएगा करेक्ट आंसर। टेम का मतलब पालतू। सैवेज समझ रहे हैं ना, सैवेज तो दूसरा चीज हो जाता है। वाइल्ड का मतलब क्या होता है, वाइल्ड एनिमल जंगली हो जाता है। साइलेंट का मतलब होता है शांत, ठीक है ना। ओके, तो समझिए, देखिए सेवेज का मतलब, सैवेज का भी मतलब देखिए होता है वही जंगली ही, ठीक है ना। सैवेज का मतलब भी क्या होता है, जंगली, ठीक है। मर्सी, देखिए मर्सी बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है जी। मर्सी का मतलब होता है कृपावान, वरदान, ठीक है ना। इसीलिए हमारा कौन सा हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन 12 का हमारा होना चाहिए मर्सी का, सैम्पथी, ठीक है ना। कौन सा होना चाहिए, सैम्पथी होना चाहिए। सैम्पथी का मतलब भी यही होता है, ठीक है ना, दयावान आप बोल सकते हैं सैम्पथी का मतलब, ठीक है, करुणा, कृपादान, वरदान, ठीक है। लॉस, पेन, मेरिट, ये तो बहुत ईजी है। ऑब्सीन, ऑब्सीन का मतलब देखिए क्या होता है, ऑब्सीन का मतलब होता है अश्लील, भद्दा, बहुत ही पुराना, इनडिसेंट, ठीक है, इनडिसेंट इसको बोल सकते हैं। ब्यूटीफुल का तो मतलब बहुत अच्छा होता है, अनहेल्दी का मतलब अस्वस्थ होता है, ठीक है, तो हमारा इनडिसेंट हो जाएगा। देखिए 14 एंड 15, 14 हमारा है इफेक्ट, ठीक है, इफेक्ट का मतलब क्या होता है, प्रभाव, ठीक है, इफेक्ट का मतलब क्या होता है, परिणाम, नतीजा, प्रभाव, जो भी कहिए, यानी अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमारा हो जाएगा रिजल्ट। रिजल्ट का भी मतलब होता है परि-, परिणाम, ठीक है, वार्निंग, चांस, पर्पस का मतलब उद्देश्य होता है, बहुत इजी इजी वर्ड दिया हुआ है। 15 स्पेकुलेट, स्पेकुलेट का मतलब होता है अंदाज लगाना। नहीं आदमी कहता है कि मेरा ये स्पेक्ट, स्पेकुलेट है, ठीक है ना, अंदाज लगाना यानी गेस करना, गेस करना, ठीक है, थिंक सोचना, आर्ग्यू बहस करना, स्पीक बोलना, ठीक है, ये सब तो ऑप्शन होगा नहीं, इसीलिए हमारा बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है ना। आइए करते हैं हम लोग साइनोनिम्स। साइनोनिम्स में फर्स्ट वर्ड है टेंटेटिव, ठीक है, टेंटेटिव का मतलब होता है प्रायोगिक, मतलब, प्रयोग, प्रयोगात्मक आप कह सकते हैं, प्रयोग करने वाला कह सकते हैं, ठीक है। और इसमें हम लोग according to option definite, definite हो जाएगा, डेफिनिट, ठीक है ना।
आगे देखिए हमारा इनसफिशियंट मतलब समझ रहे होंगे, सफिशियंट का मतलब उपयुक्त होता है, इनसफिशियंट मतलब अनुपयुक्त हो जाएगा। एक्टिव चंचल, प्लेंटीफुल ज़्यादा होता है। कंपल्सरी, कंपल्सरी का मतलब होता है बहुत ज़रूरी, ठीक है ना, अननेसेसरी हो जाएगा, ठीक है, अननेसेसरी जिसकी ज़रूरत नहीं हो। ऑप्शनल, मैंडेटरी का मतलब समझ लीजिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी, कानूनन ज़रूरी होता है, ठीक है। एडामेंट, एटीन, एडामेंट का मतलब होता है दृढ़ या कठोर, ठीक है ना, दृढ़ या कठोर। और यील्डिंग हो जाएगा, यील्डिंग का मतलब क्या होता है, समर्पण करने वाला, जो समर्पण कर दे किसी भी मतलब कोई भी कहे तो समर्पण कर दे। और एडेमेंट का मतलब होता है कोई कोई व्यक्ति दृढ़ होता है, कोई भी बात ही नहीं मानता है। कंफर्टेबल का मतलब समझते हैं ना, कंफर्टेबल मतलब बढ़िया होता है, कंफर्टेबल योग्य होता है। लग्जरियस का मतलब लग्जरियस महंगा, ठीक है। सेटिस्फाइड संतुष्ट। ऑनेस्ट, ऑनेस्ट का मतलब ईमानदार होता है। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमारा 19 नंबर का कौन सा हो जाएगा, करप्ट हो जाएगा, ठीक है ना, करप्ट, करप्ट का मतलब वही बेईमान, भ्रष्टाचारी, ठीक। इनफेक्ट, पॉल्यूट का मतलब प्रदूषित। ओरल, देखिए ओरल का मतलब क्या होता है, ओरल का मतलब मौखिक, तो रिटेन हो जाएगा। जैसे हम लोग के क्लास में भी बहुत पहले, हम लोग जब पहले एग्जाम देने जाते थे तो रिटेन एंड ओरली हो, होया करता था, हुआ करता था, ठीक है ना, यानी रिटेन हो जाएगा। मेंटल मानसिक, ठीक है। आइए समझते हैं अब 21 टू 25, ठीक है, और आप लोग का भी इंतज़ार होगा क्योंकि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। देखिए पढ़ते हैं हम इसको। कह रहा है कि there blank in the city of Ujjain a poor tailor Rampal as he was very. देखिए ये स्टोरी दिया हुआ है, इसको स्टोरी को हम पढ़ते हैं। There blank in the city of Ujjain, Ujjain का बात कर रहा है, उज्जैन सिटी का बात कर रहा है, ठीक है ना, उज्जैन सिटी का बात कर रहा है। ए पुअर टेलर, ठीक, ए पुअर टेलर का बात कर रहा है, आप देख सकते हैं। अच्छा, एक पुअर टेलर, टेलर मतलब दर्जी, रामफाल ये नाम दिया हुआ, as he was very poor, वह क्या था, गरीब था। He blank to live and work in little room, ठीक, वो छोटा घर में काम करता था, विथ his wife, अपने पत्नी के साथ, एंड थ्री स्मॉल चिल्ड्रन, और अपने तीन छोटे छोटे बच्चों के साथ एक छोटा रूम में रहा करता था। The children fought blank each other and made so much noise, मतलब एक दूसरे से झगड़ा करते होंगे, ठीक है ना, फाइट का फाउट दिया हुआ है, और बहुत सारे क्या करते थे, नॉइज, नॉइज का मतलब हल्ला गुल्ला, ठीक है ना। तो आइए अकॉर्डिंग टू ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन, पहला कौन सा ऑप्शन होना चाहिए, there blank in the city. अब देखिए अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमारा कौन होना चाहिए, 21, ठीक है, 21 का कौन सा होना चाहिए, ए होना चाहिए, लिव्ड होना चाहिए, ठीक है, मतलब रहते थे, लिव्ड होना चाहिए, ठीक। स्टेट तो होगा नहीं, इनहैबिट भी नहीं, एग्जिस्टेंट भी नहीं होना चाहिए, यानी लिव होना चाहिए। There lived in the city of Ujjain a poor tailor होना चाहिए। 22, आ, दिया हुआ है Rampal, as he was very poor he blank to live and work in one little room. देखिए अकॉर्डिंग टू हमारा होना चाहिए ही फेमस नेम्ड नोन या टाइटल। देखिए अगर आप कहानी पढ़ते होंगे तो ये तो साफ तौर पर लिखा हुआ है, हम जानते हैं कि ही नोन, ठीक है ना, हिज या his named, named होना चाहिए, his named, ठीक है ना, he named to live twenty two, sorry twenty two यहाँ पर है, in the city of Ujjain a poor tailor named Rampal, named होना चाहिए, बिल्कुल सही है, नेम्ड होना चाहिए। ट्वेंटी टू में यहाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ट्वेंटी टू हम पढ़ रहे थे ना, यानी नेम्ड जिसका नाम रामपाल था, ठीक है। अच्छा जी, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री देखते हैं, as he was very poor he blank to live and work in a little room, ठीक। विश्ड, लाइक्ड, हैड या वांटेड, वांटेड तो होगा नहीं जी, कौन सा होना चाहिए ट्वेंटी थ्री में, ट्वेंटी थ्री का होना चाहिए सी। क्यों होना चाहिए सी समझिए, सी इसलिए होना चाहिए, ही हैड टू मतलब लिव, हैड मतलब रहा करता था, ठीक है, he had to, had to का मतलब मजबूरी था, कंपल्सन था, ही हैड टू उसे रहना पड़ता था, ठीक है ना, छोटे रूम में मजबूरी था, कंपल्सन था, है, हैज़ टू, हैव टू और हैड टू का यूज हम कंपल्सन के लिए करते हैं। With his wife and blank three children. अच्छा ट्वेंटी फोर देखिए, फ्यू, ए फ्यू, देयर या सम। अब अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमारा ट्वेंटी फोर का कौन सा होना चाहिए, दियर होना चाहिए, क्योंकि वो क्या कर रहा है समझिए, work in one little with his wife and their three son. अब थ्री सन है तो प्लूरल है, इसलिए हम दियर का यूज करेंगे जी, यानी ऑप्शन नंबर सी का यूज करेंगे, दियर का यूज करेंगे। I hope कि यहाँ तक क्लियर होगा। दियर फ्यू ए फ्यू तो गलत ही है। Twenty five, children fought blank each other, देखिए तो कौन सा हो जाएगा ट्वेंटी फाइव का, तो विथ ईच अदर हो जाएगा, ठीक है ना, विथ ईच अदर, एक दूसरे से, यानी ट्वेंटी फाइव का कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, विथ ईच अदर हो जाएगा। I hope कि ये सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्रैक्टिस सेट आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन के साथ। चलिए जय हिंद।